एक जंगल में एक शेर रहता था। वह बड़ा घमंडी था। जंगल के सारे जानवर डर के कारण उससे थर थर कांपते थे। एक दिन शेर जंगल की सैर पर निकला। रास्ते में उसे एक खरगोश मिला। शेर ने खरगोश से पूछा, बतलाओ जंगल का राजा कौन है? खरगोश डर से कांपते हुए बोला, महाराज आप। शेर हंसते हुए आगे बढ़ गया। रास्ते में शेर को हिरण मिला। शेर ने हिरण से वही सवाल किया, बतलाओ जंगल का राजा कौन है? हिरण ने भी डरते डरते जवाब दिया, महाराज आपके अलावा और कौन हो सकता है? शेर हिरण की बात से खुश हुआ और फिर आगे बढ़ गया। रास्ते में शेर को भालू मिला। शेर ने फिर वही सवाल किया और शेर को फिर वही जवाब मिला। शेर बहुत खुश हुआ और सब पर अपना रोब झाड़ते हुए आगे निकल गया। रास्ते में जो भी जानवर मिलता उससे यही सवाल करता और अपना मन चाहा जवाब सुनकर खुश होता। उसी रास्ते में एक हाथी आ रहा था। तभी रास्ते में शेर को हाथी मिल गया। शेर ने हाथी से भी पूछा, बतलाओ जंगल का राजा कौन? अब हाथी पहले से ही किसी बात पर गुस्से में था। शेर की बेतुकी बात सुनकर उसे और गुस्सा आ गया और हाथी ने अपनी सूंड में शेर को फंसाया और ऊपर से उछाल कर पटक दिया। अब हाथी ने शेर से पूछा, अब बताऊं जंगल का राजा कौन है? हाथी से पीटकर शेर को बहुत दर्द हो रहा था। शेर बोला, नहीं हाथी भाई, मुझे अपनी ताकत का अंदाजा हो गया है। अब मैं समझ गया कि हर जगह अपनी हेकड़ी नहीं दिखानी चाहिए। शिक्षा। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि अपनी ताकत का घमंड कभी नहीं करना चाहिए।
इस कहानी को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।